नमस्कार मेरे सभी भाई और बहनों BSc final year maths paper second real and complex analysis के वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन थे उनकी सीरीज़ में यह फोर्थ लेक्चर है, जिसमें आपको एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जा रहा है कि सिद्ध कीजिए कि फलन f z equal to mod of z square सर्वत्र संतत है, किंतु इसके अवकलज का अस्तित्व केवल मूल बिंदु पर है। इसको प्रूव करना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं सम्मिश्र संख्या से z equal to x plus iota y होता है, और इसका एफ जेड करेंगे तो इसका स्क्वायर हो जाता है, तो x का square x square plus y square. चूँकि मॉड जेड इक्वल टू होता है root x square plus y square, तो x square plus y square क्या होगा, इसका स्क्वायर करेंगे जब तो ये रूट हटेगा, तो यहाँ एफ जेड इक्वल टू क्या आ गया, मॉड ऑफ जेड स्क्वायर। अब चूँकि एफ जेड चरों एक्स तथा वाई का बहुपद फलन है, ये एक्स और वाई में है, ये बहुपद फलन है, और हम जानते हैं कि बहुपद फलन कैसा होता है, सर्वत्र संतत होता है। तो पहली कंडीशन तो प्रूफ हो गई कि फलन f z equal to mod of z square सर्वत्र संतत है। अब हमको क्या कंडीशन प्रूव करनी कि अवकलज का अस्तित्व केवल क्या कहाँ पर है, मूल बिंदु पर है। तो देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब देखिए, f dash z equal to limit del z tends to zero f z plus del z minus f z upon del z. ये आपने एक सूत्र पढ़ा होगा रियल एनालिसिस में कि L f dash a equal to limit h tends to zero f a minus h minus f a upon h. तो इसी का ये कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का सूत्र है, ठीक है। अब यहाँ पर del z tends to zero था, अब यहाँ पर f z plus z del z की वैल्यू रख दी हमने। वैल्यू क्या थी, मॉड ऑफ जेड स्क्वायर, तो यहाँ पर जेड की जगह पर जेड प्लस डेल जेड था तो हमने इसका स्क्वायर कर दिया। यहाँ पर जेड अकेला था तो उसका स्क्वायर कर दिया upon del z. F dash z limit tends z tends to zero. अब देखो इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, z plus del z, z plus del z का बार। किसी भी स्क्वायर को लिखने के लिए हम इस प्रकार लिख सकते हैं mod z square equal to z z bar. तो हमने इसको इस प्रकार लिख दिया, इसको भी इस प्रकार लिख दिया अपॉन डेल जेड। अब देखिए, आपने एक कंडीशन पढ़ी होगी, प्रॉपर्टी है इसकी कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की, कि जब a प्लस बी दोनों पर बार लगा हो तो a पर बार लग जाता है प्लस b पर बार लग जाता है। तो यहाँ पर z प्लस डेल z पर बार था तो z पर बार और डेल z पर बार अलग अलग हुआ है। अब इन सब का कैलकुलेशन कर दिया, z का z बार में हुआ तो z z z बार आ गया, z का इसमें हुआ तो z del z बार आ गया, डेल z का बार में हुआ तो z बार डेल z आ गया, इसका इसमें हुआ तो ये आ गया, माइनस में ये था, इससे ये कैंसिल हो गया, ये बचा अपॉन डेल जेड बचा।
बहुत ही सिंपल है, सिर्फ कैलकुलेशन अकेली है। अब सबके बट्टे में जो डेल जेड था उसको सब में डिवाइड कर दिया, तो आप उसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा z del z bar upon del z plus z bar plus del z bar. यहाँ तक कर लिया। अब दो कंडीशन बनेंगी, एक एक्स अक्ष के लिए और एक वाई अक्ष के लिए। तो देखते हैं फर्स्ट केस। केस फर्स्ट में क्या है, del z tends to zero along x axis, then del y क्या होगा, जीरो होगा। जब एक्स एक्सिस के मतलब इस ये है एक्स एक्सिस, तो इस पर जो वाई है वो है ही नहीं, तो वाई क्या होगा, जीरो होगा। तो चूंकि हम जानते हैं कि जेड इक्वल टू क्या होता है, एक्स प्लस आयोटा वाई, तो डेल जेड क्या होगा, del x plus i del y, और डेल जेड बार क्या होगा, प्लस की जगह पर माइनस आ जाएगा। तो जब डेल वाई जीरो होगा, ये जीरो होगा ये, तो del z equal to del x आ जाएगा और del z bar equal to भी डेल एक्स आ जाएगा, क्योंकि डेल वाई जीरो तो माइनस प्लस का कोई रोल ही नहीं रहता। तो हम या डेल एक्स जेड हो या डेल जेड बार हो, दोनों की जगह पर क्या लिख देंगे, डेल एक्स। तो अब समीकरण एक को हम प्रूफ सॉल्व करेंगे, तो limit x del x tends to zero z, जहाँ डेल जेड बार था वहाँ पर डेल एक्स कर दिया, del x upon del x plus z bar plus del x. Del x से डेल एक्स कैंसिल हो गए, del x equal to zero रख दिया, तो ये क्या आ गया, f dash z equal to z plus z bar. Case second देखिए, केस सेकंड में हम वाई एक्सिस की अलोंग चलेंगे, मतलब अब ये चलेंगे वर्टिकल। तो जब एक्स वाई एक्सिस के अलोंग चलेंगे तो डेल एक्स क्या होगा, जीरो होगा। अब देखते हैं डेल जेड और डेल जेड बार क्या होंगे। तो यहाँ पर देखिए अगर एक्स जीरो होगा तो del z equal to i del y होगा और del z bar equal to क्या होगा, माइनस आई डेल वाई। तो यहाँ पर माइनस का रोल है, जबकि एक्स एक्सिस में हमने देखा था कोई रोल नहीं था। तो ये आ गया दोनों वैल्यू, इसकी वैल्यू रखी तो i del y upon i del y minus del y, तो ये क्या आ गया, इसको प्रूव किया तो इससे ये कैंसिल हो गया, तो minus z plus z bar, तो जेड बार माइनस जेड आ गया। देखिए यहाँ पर एफ डैश जेड की value z plus z bar थी, जबकि यहाँ पर एफ डैश जेड की value z bar minus z है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि जो लिमिट है, लिमिट का मान दोनों स्थितियों में अलग अलग आया है, अतः एफ डैश जेड क्या है, विद्यमान नहीं है। और अगर एफ डैश जेड विद्यमान नहीं है तो ये कैसा नहीं है, अवकलनीय नहीं है। अब, अब अवकलनीय नहीं है तो कहाँ पर अवकलनीय है, इसको देखते हैं। तो z bar plus z equal to z bar minus z, इन दोनों को कर लिया, जेड बार से जेड बार कैंसिल हो गया, z equal to minus z, इस साइड आया तो ये प्लस का हो गया, तो z plus z equal to two z, two z equal to zero, तो जेड इक्वल टू क्या आ गया, जीरो। अब जेड इक्वल टू जीरो आ गया तो जेड बार और जेड बार क्या हो जाएंगे, बराबर। इसका मतलब क्या है कि एफ डैश जेड का अस्तित्व कहाँ पर है, मूल बिंदु पर है, अतः फलन एफ जेड केवल मूल बिंदु पर है। तो ये था क्वेश्चन।
आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा और यह सीरीज़ निरंतर चलती रहेगी। तो आप इस सीरीज़ को देखते जाइए, जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको करते जाइए अच्छे से, क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन रिपीट होते रहते। Thank you so much, best of luck for exam.